Hello friends, welcome to trend stocks. और देखिए ऑप्शंस रूट की इस लेसन सेवन में मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग सेवंथ वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहे हैं ऑप्शंस रूट के अंदर। और जो लोग पहली बार देखिए चैनल पर आए हैं या फिर पहली बार इस सीरीज की वीडियो को देख रहे हैं, उनके लिए मैं बताना चाहता हूं कि रेगुलर वीडियो से अलग मैं ऑप्शंस रूट नाम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट करी है अपने चैनल पर, जहां पर मैं उन लोगों को जो बिगिनर्स हैं स्टॉक मार्केट में ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग करना चाहते हैं, ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, उनके लिए वीडियोस बना रहा हूं। बेसिक से एडवांस तक आपको सारी नॉलेज मैं दूंगा। उस प्लेलिस्ट के अंदर अभी इससे पहले, इस वीडियो से पहले छह और वीडियोस मैं डाल चुका हूं जहां पर बेसिक नॉलेज मैंने दी है। तो हो सकता है कि देखिए आप भी देखा देखी में या किसी के कहने पर ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग आपने स्टार्ट कर दी हो, लेकिन बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप मिस कर रहे हो, आप नहीं जानते हो कि एक्चुअली में ऑप्शंस का मतलब क्या होता है, ऑप्शंस की ट्रेडिंग कैसे करनी चाहिए, कैसे कैलकुलेशंस करनी चाहिए, ओपन इंटरेस्ट क्या होता है वगैरह वगैरह। तो अगर आप भी ऐसे ट्रेडिंग कर रहे हैं, विदाउट एनी डायरेक्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो आप लोगों से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस ऑप्शंस रूट की सीरीज को जाकर एक्सेस कीजिए, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। Trend Line Stocks पर प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो ऑप्शंस रूट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एंड पहले वो छह की छह वीडियोस आप देखिए, समझिए, कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट करके क्वेश्चन पूछिए, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। और फिर आप इस लेसन सेवन को आके देखिए तो आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा कि हम लोग किस के बारे में चर्चा कर रहे हैं और क्या कुछ सीखने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज का इस वीडियो का टॉपिक है how to read option chain. हमने समझा कैलकुलेशन के बारे में, हमने समझा OI के बारे में, हमने डिस्कस किया चेंज इन OI के बारे में। अब हम समझ रहे हैं ओवरऑल जो OPTION CHAIN होती है, एनएसई की वेबसाइट पर जाकर हम रीड करते हैं तो उसका सिग्निफिकेंस क्या होता है एंड किस टर्मिनोलॉजी को किस तरीके से रीड आउट किया जाता है। देखिए OPTION CHAIN एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। क्यों? क्योंकि OPTION CHAIN अगर आप पढ़ना जानते हैं तो एक्चुअली में आप ये पता लगा सकते हैं कि वो पर्टिकुलर स्टॉक या इंडेक्स जिसकी आप OPTION CHAIN रीड कर रहे हैं वो मार्केट को किस तरफ लेके जाने के लिए तैयार है। मार्केट ऊपर की तरफ जाने वाला है या नीचे की तरफ जाने वाला है या फ्लैट रहने वाला है, ये OPTION CHAIN आपको बता देता है। तो OI की सीरीज यानी OI की वीडियो वो जरूर देखिएगा, अदरवाइज ये वीडियो आपको समझ में नहीं आएगी। तो OI की एक सेपरेट वीडियो है, वो जाके आप जरूर देख सकते हैं इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले। तो मैं आपको सीधे लेके चल रहा हूं एनएसई की वेबसाइट पर। OPTION CHAIN हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, कैसे पढ़ना चाहिए उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सीधे चलते हैं हम लोग एनएसई की वेबसाइट पर एंड डेटा यहां पर देखने की कोशिश करते हैं। तो हमारे सामने क्या है, ये एनएसई की वेबसाइट है।
I hope left के अंदर आपको थोड़ा सा कट ना रहा हो ये पेज, मैं इसको दोबारा से रीसेट करने की कोशिश करता हूं थोड़ा सा। फाइन, देखिए अब ठीक है। तो यहां देखिए, अब जैसे आप किसी भी इंडेक्स की या फिर किसी स्टॉक का OPTION CHAIN ANALYSIS को करना चाहते हैं, OPTION CHAIN एक्सेस करना चाहते हैं, तो आप एनएसई की वेबसाइट पर आकर, ये तो आपको पता ही है कहां से बेसिकली देखते हैं। तो अगर आप देखिए इंडेक्स की देख रहे हैं तो पहले ही कॉलम में डिफॉल्ट के रूप में NIFTY आता है। अगर आपको NIFTY की देखनी है तो यहां पर डिफॉल्ट आपको मिल ही जाएगा। इसके अलावा फिन NIFTY और BANK NIFTY के दो और ऑप्शन होते हैं, वहां पर आप जाकर उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। फाइन, आपको पता है अगर आप इंडेक्स के अंदर OPTION TRADING कर रहे हैं तो आपको वीकली एक्सपायरी का भी ऑप्शन मिलता है, मंथली एक्सपायरी के साथ साथ वीकली एक्सपायरी का भी ऑप्शन मिलता है। And by default expiry date के अंदर नेक्स्ट वीक की जो एक्सपायरी होती है वही डेट यहां पर शो हो रही होती है। आप चाहें अगर आप वीकली एक्सपायरी की बात कर रहे हैं तो आप वही रहने दे सकते हैं, अगर आप उससे नेक्स्ट वीक की देखना चाहें तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आप उससे नेक्स्ट मंथ की देखना चाहें तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप चाहें यहां से डेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने आपको बता रखा है कि तीन महीने के कॉन्ट्रैक्ट्स आप एक्सेस कर सकते हैं, current month, next month and far month. ये बेसिकली इंडेक्स के लिए है। अगर आप लोग बात करते हैं कि लेट सपोज आपको किसी स्टॉक के अंदर OPTION TRADING करनी है और उस स्टॉक की OPTION CHAIN आपको देखनी है, फॉर एग्जांपल एशियन पेंट का एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए यहां पर एशियन पेंट है, एशियन पेंट का एग्जांपल लिया मैंने तो यहां पर ऑटोमेटिकली इसने मंथली एक्सपायरी ली। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि देखिए आपके पास में वीकली एक्सपायरी का जो ऑप्शन आता है वो केवल इंडेक्स के अंदर आता है, लेकिन जब आप स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करते हैं, OPTION TRADING करते हैं, तो आपको सिर्फ मंथली एक्सपायरी मिलती है। और यहां पर अगर आप चेक करेंगे तो देखिए आपको ट्वेंटी फिफ्थ मंथ की एक्सपायरी मिलेगी, थर्टीएथ दिसंबर की एक्सपायरी मिलेगी एंड ट्वेंटी सेवन जनवरी की एक्सपायरी मिलेगी। तो current month, next month and far month, ये तीन मंथ्स के अंदर ही आप बेसिकली ऑप्शन के अंदर ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिक हो गया। अब आगे लेके चलता हूं। देखिए लेट सपोज हम लोग NIFTY की बात करते हैं कि NIFTY के अंदर हम कैसे उसको बेसिकली काम कर सकते हैं। तो NIFTY के अंदर हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर इंडेक्स, और हमारे पास में जो एक्सपायरी आ रही है वो एटीन्थ नवंबर की आ रही है, क्योंकि अभी जस्ट कल एटीन्थ नवंबर था, यहाँ पर वीकली एक्सपायरी होके गई है। यहीं पर हम लोग समझने की कोशिश करते हैं क्या किसका सिग्निफिकेंस होता है। तो अगर आप देखिए पहले आपने वीडियोस देखी है तो हमने OI के बारे में ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। फाइन, OI के बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। तो OI क्या होता है, कैसे रीड करते हैं, वो आप जाकर सेपरेट वीडियो के अंदर देख सकते हैं। उसी वीडियो के अंदर चेंज इन OI भी हमने डिस्कस कर लिया, तो ये दोनों टॉपिक वहां कवर हो जाते हैं उस वीडियो में। अब बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं वॉल्यूम से। What is volume? Volume क्या है? यहां पर अगर एक लिखा है इस स्ट्राइक प्राइस पर 15,900 के ऊपर अगर एक यहां पर लिखा है तो इस एक का मतलब क्या है? जबकि OI के अंदर तो 10 लिखा है, चेंज इन OI के अंदर तो 1 लिखा है। तो इसको देखिए मैं बहुत इजी वे में समझाने की कोशिश करता हूं आपको, एंड वापस से आपको उसी शीट के ऊपर लेके चलता हूं, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। अगेन थोड़ा ईजी हो जाएगा, अदरवाइज तो मैं वहां पर भी समझा सकता था। सपोज कीजिए एक आदमी है जिसका नाम है ए और दूसरा है बी, ये दोनों स्टॉक मार्केट में आते हैं एंड इनके पास में पहले से कोई पोजीशन नहीं है, ये फ्रेश पोजीशंस बनाएंगे। तो ए को लगता है मार्केट ऊपर जाएगा, NIFTY ऊपर जाएगा, इसलिए इसने क्या किया, इसने एक कॉन्ट्रैक्ट कॉल का खरीद लिया, ठीक है, ये बायर बन गया। बी को लगता है मार्केट नीचे की तरफ जाएगा, NIFTY नीचे की तरफ जाएगा, तो इसने एक कॉन्ट्रैक्ट यहां पर बेच दिया। फाइन, इसने जो कॉन्ट्रैक्ट खरीदा इसने वही कॉन्ट्रैक्ट बेचा है, क्योंकि दोनों ने एक एक क्वांटिटी ली है और इसके अलावा कोई मार्केट में अगर नहीं है, सपोज कीजिए मार्केट में केवल यही दो लोग हैं जो ट्रेड कर रहे हैं, तो ओपन इंटरेस्ट क्या कहलाएगा? ओपन इंटरेस्ट कितना क्या क्या होता है? Total number of contracts that has not been closed, that has not been closed, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन तो हो गए हैं लेकिन क्लोज नहीं हुए हैं। तो ऐसे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं? एक, क्योंकि एक ही तो कॉन्ट्रैक्ट है जो ए ने खरीदा और बी ने बेच दिया, ठीक है। लेकिन वहीं इसी कंडीशन में अगर आपसे पूछूं कि वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम होगा जीरो टू, because volume की डेफिनेशन के हिसाब से volume is basically the total number of contracts that has been traded. तो जो जो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो कितने ट्रेड हुए हैं? दो, एक खरीदा गया है और एक बेचा गया, इसलिए दो कॉन्ट्रैक्ट माने जाएंगे। अगर सपोज कीजिए ए ने 100 कॉन्ट्रैक्ट्स खरीदे होते, इसको आप भूल जाइए फिलहाल के लिए, अगर से ने ए ने 100 कॉन्ट्रैक्ट खरीदे होते और बी ने 10 कॉन्ट्रैक्ट यहां पर बेचे होते और इस तरीके से बी की तरीके से और 10 और लोग होते जिन्होंने 10-10 कॉन्ट्रैक्ट्स यहां पर बेचे हुए होते, तो total number of basically contracts कितने होते? टोटल नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट उस केस में हो जाते कितने? 200। फाइन, 200 हो जाते, यानी कि वॉल्यूम कितना होता? 200। 200 कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर बेसिकली ट्रेडिंग हुई है, लेकिन ओपन इंटरेस्ट कितना होता? ओपन इंटरेस्ट उस केस में होता 100। फाइन, आप समझ रहे हैं, क्योंकि नंबर ऑफ जो कॉन्ट्रैक्ट्स अनसेटल्ड हैं, जो अनसेटल्ड कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो OI कहलाते हैं। तो 100 खरीदे गए, 100 बेचे गए, फिलहाल एक्सपायरी से पहले दोनों ने अपनी पोजीशन को रिटेन रखा है। पोजीशन क्लोज कब होंगी? जब ये 100 जो खरीदे हैं इसने ये बेच देंगे और ये जो 10-10 इन्होंने बेचे हैं खरीद लेंगे, तब क्लोज होगी, तब यहां पर OI जीरो हो जाएगा। फाइन, लेकिन तब तक ये जीरो नहीं होगा जब तक ये पोजीशंस खुली पड़ी हैं। तो पोजीशंस खुली हैं 100 कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर, लेकिन अगर इनका टोटल आप कर लेंगे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स में लेन देन हुआ, वो कहलाएंगे 200 कॉन्ट्रैक्ट्स, तो वॉल्यूम हो जाएगा 200। ये सिग्निफिकेंस होता है। एक और मेजर चेंज मैं आपको बता रहा हूं, OI नेगेटिव भी हो जाता है। जब आपने देखा होगा पोजीशंस घटती हैं, जो OI बना रखा है लोगों ने वहां से पोजीशन एग्जिट करते हैं तो OI आपको नेगेटिव दिखाई देता है, लेकिन वॉल्यूम कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, never, it can never be negative. ये हमेशा पॉजिटिव ही होगा, कम होगा ज्यादा होगा पर नेगेटिव नहीं हो सकता। ये चीज हमेशा ध्यान में रखिएगा। अब मैं आपको वापस से सीरीज के ऊपर लेके चलता हूं, ध्यान से आप देखिएगा। ये OPTION CHAIN है, फाइन, ये OPTION CHAIN है, पहला OI, चेंज इन OI, फिर वॉल्यूम, फिर आईवी। चलो वॉल्यूम की बात करते हैं, अभी हम वॉल्यूम समझ रहे हैं। तो हम एटीएम की तरफ चलते हैं थोड़ा सा, हम लोग NIFTY देख रहे हैं, एटीएम की तरफ चलते हैं। अब आप यहां देखिए थोड़ा सा, ये आइडिया आपको मिलेगा।
ये OI, ये change in OI, strike price देख रहे हैं सत्रह हजार सात सौ पचास का, ये एटीएम स्ट्राइक प्राइस है। यहां पर क्या दिखा रहा है, सत्ताईस लाख पचपन हजार सात सौ तैंतीस का वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम है। It means कि सैंतीस लाख पचपन हजार सात सौ तैंतीस कॉन्ट्रैक्ट्स में ट्रेडिंग हुई है, जबकि इसके सामने OI तो मात्र उनतीस हजार कॉन्ट्रैक्ट्स का है, केवल उनतीस हजार कॉन्ट्रैक्ट्स का। यानी कि दिन के एंड में, क्योंकि 18 तारीख की चेन हम लोग देख रहे हैं, 18 तारीख मार्केट क्लोज होने के बाद हम लोग देख रहे हैं, तो 18 तारीख मार्केट क्लोज होने के बाद क्या सिनेरियो है कि अठारह हजार नौ सौ उनचालीस, twenty eight thousand nine hundred thirty nine contracts बचे हैं जो अनसेटल्ड हैं। फाइन, दिन भर में कितने कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं, कितने कॉन्ट्रैक्ट्स बेचे गए, वो टोटल नंबर यहां पर आ रहा है सत्ताईस लाख पचपन हजार सात सौ तैंतीस कॉन्ट्रैक्ट्स, सत्रह हजार सात सौ पचास स्ट्राइक प्राइस के कॉल साइड के अंदर यहां पर डीलिंग हुई है। बेचे गए, खरीदे गए, खरीदे गए, बेचे गए, लेकिन फाइनली इतने बचे हुए हैं उनमें से जो बचा हुआ अमाउंट होता है वो OI कहलाता है, टोटल नंबर ऑफ जो अमाउंट होता है वो कहलाता है वॉल्यूम। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ है तो वीडियो को वापस रिवाइंड करें, फिर भी नहीं होता है तो मेरे से कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करें, मैं डेफिनेटली कोई दूसरा तरीका सोचूंगा आपको समझाने का। ठीक है, ये बात हो गई हमारे पास में वॉल्यूम्स की। चलिए आगे लेके चलता हूं। अब अगला जो पॉइंट आ रहा है वो है आईवी का। IV is what? Implied volatility. Fine, ये है इंप्लाइड वोलेटिलिटी और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऑप्शन बायर्स के लिए एज वेल एज सेलर्स के लिए, और वो आईवी को देख के ही पोजीशंस बनाते हैं और मैक्सिमम प्रॉफिट जो है अपना डिसाइड करते हैं इस आईवी के बेसिस पर। लेकिन ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं डिटेल में आईवी को समझाने लगूंगा। इसके बाद में हम लोग जब पहुंचेंगे ग्रीक्स के ऊपर, तो ग्रीक समझाने से ठीक पहले मैं आईवी का टॉपिक कवर करूंगा, सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो वो वीडियो देखना मत भूलिएगा। वैसे तो मैं सारी वीडियोस पे वन टू थ्री फोर नंबरिंग कर रहा हूं, तो आपको कोई वीडियो मिस होने के चांसेस नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं कि आईवी हम लोग सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे। अब चलते हैं अगली तरफ जो है एलटीपी। अच्छा, एक चीज बीच में आपको बता रहा हूं, जैसे हम लोग कॉल साइड में समझ रहे हैं ये कॉल है, वैसे ही सेम सिचुएशन पुट साइड में होती है, इसलिए अलग-अलग समझाने की जरूरत नहीं। कॉल साइड में जो मैं आपको बता रहा हूं वही सेम पुट साइड में होता है। अब हम समझ रहे हैं लास्ट ट्रेडेड प्राइस को, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर, इस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऊपर एक लॉट के अंदर एक शेयर का प्राइस यहां पर ये लास्ट ट्रेडेड प्राइस होता है, यानी कि एक शेयर का प्राइस ये चल रहा है इस वक्त 1939। ये तो चलिए हम बहुत डीप इनटू the money आ गए, मैं आपको वापस से वहीं लेके चलता हूं एटीएम की तरफ। ठीक है, ये हमारे पास में एटीएम आ गया है 17,750। ठीक है, हम लोग बात कर रहे हैं इस चौदह रुपए सत्तर पैसे की। What is this चौदह रुपए सत्तर पैसे? Last traded price, last traded price इस स्ट्राइक प्राइस पर एक लॉट के एक शेयर का ये प्राइस है। ठीक है, NIFTY के एक लॉट में अभी आज की तारीख में 50 शेयर्स हैं। फाइन, 50 शेयर्स हैं, ये आपको पता ही है, पहले 75 थे, रिड्यूस होके 50 रह गए।
और ये क्या है? This is change in last traded price, change in last traded price, यानी कि एक सौ तिरपन रुपए माइनस हो गया है। कब से? पिछले दिन से। 17 तारीख को प्राइस क्या था? 153 रुपीज प्लस ये 1470, ठीक है। आज इसमें से 153 प्लस 14 में से ये माइनस हो गया है, तो ये प्राइस जब माइनस हुआ तो चौदह रुपए सत्तर पैसे बचा, यानी कि एक दिन के अंदर डेढ़ सौ रुपए से भी ज्यादा की गिरावट इसके स्ट्राइक प्राइस में आती हुई दिखाई दी है। ये चीज है। उसके बाद अगला जो कॉलम आ रहा है वो आ रहा है बिड क्वांटिटी का, फिर आ रहा है बिड प्राइस का, ठीक है, फिर आ रहा है आस्क प्राइस का, और फिर आ रहा है आस्क क्वांटिटी का, ठीक है। अब ये बिड आस्क क्या होते हैं? मैंने आपको बताया मार्केट के अंदर एक होता है बायर, एक होता है सेलर, बिना इन दोनों के तो कोई ट्रेड हो ही नहीं सकती। ये बिड वाला जो बंदा है ना, इसको कहते हैं बायर, ये है बायर। ये बायर कितनी क्वांटिटी लेना चाह रहा है? 4850 क्वांटिटी यहां पर बाय करना चाह रहा है। क्या ये एक बायर है? नहीं। ये कितने भी बायर हो सकते हैं। 4850 बायर है? नहीं। ये टोटल क्वांटिटी है जो एक साथ बायर्स ने लगा रखी है इस स्ट्राइक प्राइस पर कॉल साइड में, ठीक है। कितने रुपए में लगा रखी है? चौदह रुपए सत्तर पैसे में। ये क्या चाहते हैं? चौदह रुपए सत्तर पैसे में हमें खरीदने को मिल जाए इतने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। ये बेसिकली बायर्स चाहते हैं, जिनको बिडर्स बोला जाता है। तो आपको बिड भी समझ में आ गई, बिड क्वांटिटी, ये बिड क्वांटिटी है, ये बिड प्राइस है, ये दोनों चीज समझ में आ गई। अब आस्क वाले कौन होते हैं? आस्क होते हैं सेलर। सेलर कह रहे हैं कि हम जो है चौदह रुपए सत्तर पैसे में आपको नहीं देंगे, हम आपको देंगे चौदह रुपए पिचानवे पैसे में, फोर्टीन रुपीज नाइनटी फाइव पैसे में we are offering you, if you want to take you can take in fourteen rupees ninety five paisa and not in fourteen rupees seventy paisa. Fine. और कितनी क्वांटिटी इन्होंने लगा रखी प्राइस में? डेढ़ सौ क्वांटिटी, मात्र वन फिफ्टी क्वांटिटी यहां पर लगा रखी है, यानी कि डेढ़ सौ कॉन्ट्रैक्ट्स ये चौदह रुपए पिचानवे पैसे के हिसाब पर शेयर के हिसाब से बेचना चाहते हैं, जबकि बायर जो है 4850 कॉन्ट्रैक्ट खरीदना चाहते हैं चौदह रुपए सत्तर पैसे के अंदर। जैसे ये डिफरेंस जीरो जीरो हो जाएगा वैसे ही ये जो डील है ये एग्जीक्यूट हो जाएगी एंड इसका जो नेक्स्ट बिडिंग प्राइस होगा वहां पर ये शिफ्ट हो जाएगी। फाइन, ये सिग्निफिकेंस है। तो यहां पर OI हमने देख लिया, चेंज इन OI देख लिया, वॉल्यूम्स हमने समझ लिया, आईवी हम लोग लेटर ऑन किसी वीडियो में सेपरेट समझेंगे, LTP, change in LTP, bid quantity, bid price, सब कुछ यहां पर हमने देख लिया है। वॉल्यूम की बात मैंने आपको बता दी है। देखिए वॉल्यूम्स के अंदर क्या होता है, बेसिकली जितना ज्यादा वॉल्यूम होता है किसी स्ट्राइक प्राइस पर उतना ज्यादा वो स्ट्राइक प्राइस लिक्विड मानी जाती है। जैसे 17,800 आप देखिए, इसके ऊपर आप देखिए यहां पर और इसके नीचे आप देखिए यहां पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम यहां दिखाई देगा बासठ लाख बत्तीस हजार सात सौ सत्रह, sixty two lakhs thirty two thousand seven hundred seventeen total number of contract that has been traded. It means what? सबसे ज्यादा डिमांडिंग कौन सी स्ट्राइक प्राइस है? 17,800। ऊपर की तरफ पांच स्ट्राइक प्राइस देख लीजिए, नीचे की तरफ पांच स्ट्राइक प्राइस देख लीजिए, सबसे ज्यादा डिमांडिंग ये दिखाई देगी, क्योंकि इसके ऊपर सबसे ज्यादा वॉल्यूम आता हुआ दिखाई दे रहा है। लास्ट में क्या हुआ, केवल thirty eighty seven thousand contracts यहां पर बचे हुए हैं ओपन, लेकिन दिन भर में sixty two thousand, sixty two lakh thirty two thousand seven hundred seventeen contracts के अंदर लेन देन हुआ है। बिके भी हैं, खरीदे भी गए हैं, खरीदे भी गए हैं, बिके भी हैं। ये जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आप नहीं डिफाइन कर पाएंगे कि आपको पोजीशंस कहां बनानी चाहिए और कहां नहीं बनानी चाहिए। देखिए अभी भी मेरे पास में इतना कुछ है वॉल्यूम एंड OI के अंदर डिफरेंशिएट करने को कि ये वीडियो मैं और लंबी कर सकता हूं, पर मैं एक सेपरेट वीडियो वापस से OI एंड वॉल्यूम के ऊपर बनाऊंगा जहां पर हम लोग और डीपली समझेंगे कि हम OI से क्या मतलब निकाल सकते हैं, वॉल्यूम से हम क्या मतलब निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए ये बेसिक होता है किसी भी OI का, तो इससे घबराने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, सिर्फ आपको ध्यान लगा के दो तीन बार रीड करना है। फिर जैसे ही आप किसी भी, अ, ऑप्शन का या किसी भी बेसिकली इंडेक्स का या फिर स्टॉक प्राइस का OPTION CHAIN खोलेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा कि कहां पर रेजिस्टेंस है, कहां पर सपोर्ट है। और OI के हिसाब से अगर आप OI पढ़ना जानते हैं तो resistance and support easily find out आप कर सकते हैं। तो आपको ये समझ में आया होगा इन सारे अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज का क्या-क्या मतलब होता है, किस तरीके से हम लोग काम करते हैं। तो ये है देखिए बेसिकली OPTION CHAIN के इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने यहां पर आपके सामने डिस्क्राइब करे। एंड आई होप ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी और इसी बेसिस पर आप प्रैक्टिस भी करेंगे, सीखेंगे, समझेंगे। जहां पर भी क्वेरी होती है आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई करूंगा। लेकिन सिर्फ वीडियो देख के जाइएगा मत, बैक प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, समझिएगा कि किसका क्या मीनिंग एंड क्या सिग्निफिकेंस होता है। धीरे धीरे जब प्रैक्टिस करेंगे ऑटोमेटिकली सारी चीजें अपने आप आपके दिमाग में आना शुरू हो जाएंगी। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, देखिए अगला वीडियो बहुत जल्दी लेके आऊंगा, वहां पर और इसके आगे का पार्ट हम लोग सीखेंगे ऑप्शंस के अंदर। तो आई होप ये सारे पॉइंट आपको समझ में आए होंगे, अच्छे लगे होंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर तो जरूर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक, अपने पूरे ग्रुप्स के अंदर, सो that कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस नॉलेज को एक्सेस कर पाए फ्री ऑफ कॉस्ट। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, till then thank you, bye bye.